सरकती साँझ का सूरज समापन का संदेशा है। सरकती साँझ का सूरज समापन का संदेशा है। अमावस की निशानी है, अंधेरे का अंदेशा है। मगर उम्मीद की किरणें नयन की कोर में रखना। मगर उम्मीद की किरणें नयन की कोर में रखना। निशा के बाद लल छौही सुबह होती हमेशा है। निशा के बाद लल छौही सुबह होती हमेशा है। सुबह होती हमेशा है। नमस्कार मित्रों, मैं ममता वाजपेयी भोपाल से। मेरी हरी भरी छत पर आपका स्वागत है। और अभी ये जो भी समय चल रहा है ये अंधेरे का ही सूचक है और मुझे लगता है कि सुबह ज़रूर होगी और हमें उम्मीद की किरणें अपनी पलकों में संजो के रखना ही है। तो चलिए आज बात कर लेते हैं Zed plant के बारे में। मेरे किसी एक व्यूवर फ्रेंड की रिक्वेस्ट आई थी कि आप एक वीडियो जेड पर बनाएं। तो वैसे तो मैं पिछले साल भी जेड पर एक पूरा वीडियो बना चुकी हूँ, मेरे चैनल पे आपको मिल जाएगा। और ये प्लांट जो मैं अब आपको दिखा रही हूँ ये मेरा बहुत पुराना प्लांट है और ये पहले और घना था और बड़ा था। ये देखिए आपको दिख रहा है। आंधी में एक बार इसकी एक टहनी तो टूटकर पूरी ख़त्म हो गई, देखिए ये सूख गई है। और ये दूसरी थी, ये भी चटक गई है और मैंने इसे एक लकड़ी का सहारा देकर खपच्ची बांध के और रस्सी से बांध रखा है। और चमत्कार देखिए कि बिल्कुल टूटी टाटी सी टहनी है, लेकिन ये पौधा अभी चल रहा है। इसी चक्कर में मैं इसको रीपॉट भी नहीं कर रही हूँ। तो देखिए इस तरह भी मैंने टेके वेके लगा रखे हैं, लेकिन अच्छे शेप में है। अगर ये ख़राब होता है तो सच में मुझे बहुत दुख होगा। एक टहनी तो पूरी मेरी ख़राब हो गई। तो चलिए आज फटाफट बात कर लेते हैं कि Zed plant के लिए कैसी मिट्टी चाहिए, कैसी सनलाइट चाहिए और क्या-क्या इसको ज़रूरत है, खाद पानी सब कुछ। तो यदि आप प्लांट्स के शौकीन हैं और आपके पास बहुत समय नहीं है, बहुत मेहनत करने की आपको आदत नहीं है, तो आप Zed plant ज़रूर लगाइए। मेरा अपना अनुभव है कि इसको बिल्कुल केयर नहीं चाहिए होती, बस मैंने लगा दिया है और मैं इसमें बिल्कुल ध्यान नहीं रखती। बस इसकी पॉट की साइज ऐसी लें कि अगर छोटे छोटा सा पौधा है तो छोटे पॉट में, और जैसे जैसे प्लांट की साइज बढ़ती जाती है जैसे कि मेरे प्लांट की देखिए बड़ा हो गया तो फिर मैंने बड़े पॉट में लिया। और जहाँ तक इसको आकार या शेप देने की बात है वो आप अपनी कल्पना से दे सकते हैं। ये विभिन्न आकार में आता है। एक बुश की तरह भी अगर इसको ट्रिम नहीं करेंगे तो बुश की तरह हो जाएगा। मैंने इसको बोनसाई बनाने की कोशिश की है और इस तरह देखिए मैं नीचे की सारी डालें प्रून करती जाती हूँ और फिर ये बीच का तना मोटा होता जाता है। और ये तो देखिए मैंने एक पत्थर उठा के लाई थी और उसमें छेद पहले ही से थोड़ा सा उसके शेप में गड्ढा था, थोड़ा हमने और करके और उसका एक पॉट बना लिया जो बहुत ही अच्छा लगता है। इस इस पॉट को अलग अकेला रख दो तब इसकी ब्यूटी बहुत अच्छी लगती है, रॉक गार्डन <laughs> जैसा दिखता है, रॉक का टुकड़ा है ही। तो चलिए इसकी मिट्टी की बात कर लेते हैं। क्योंकि ये सेकुलेंट प्रजाति का पौधा है, जो सेकुलेंट जो भी प्लांट्स होते हैं वो अपने पत्तों में पानी स्टोर करके रखते हैं। तो इसको भी सेकुलेंट प्रजाति के जितने भी होते हैं उन्हें सैंडी सॉइल चाहिए होती है। तो जैसे हम अडेनियम के में तो मैं सिक्सटी परसेंट सैंड लेती हूँ, पर इसमें मैं फोर्टी परसेंट सैंड ले लेती हूँ, बाकी मेरी गार्डन की मिट्टी रहती है। और थोड़ा सा खाद जब मिट्टी बनाते हैं एक बार तब मिला देते हैं, बाकी मैं इसमें कोई खाद नहीं डालती। जब इसकी पानी डाल डाल के धीरे धीरे गमले के ऊपर की मिट्टी थोड़ी कम हो जाती है तो मैं एक दो मिट्टी मिट्टी और डाल देती हूँ। और वैसे ये घना बुशी जैसा हो जाता है तब भी बहुत खूबसूरत लगता है। लेकिन आपको अगर कोई शेप देना है तो ये आप मनचाहा शेप दे सकते हैं। ये नीचे की तरफ लटका हुआ भी बहुत अच्छा बनता है। इसका नेचुरल स्वभाव जो होता है वो नीचे की तरफ लटका हुआ होता है। मैंने देखिए ये सीधा करके लगाया तो मैंने एक लकड़ी गड़ाई है और उसमें इसको बांध दिया है, क्योंकि मैं सीधा पेड़ जैसा इसको शेप देना चाहती हूँ। सनलाइट कंडीशन की बात करूँ तो वैसे तो मैं फुल सनलाइट में रखती हूँ, अभी मेरे मई में भी रखे हैं, लेकिन जब कई बार बहुत तेज़ अगर धूप होती है तो इसकी पत्तियाँ थोड़ी थोड़ी श्रिंक होने लगती हैं, अगर से कहीं पानी की कमी हो गई तो। और अभी मैं अगर नेट के नीचे रखूँगी तो बहुत अच्छा रहेगा। वैसे ये सनलाइट में चलने वाला पौधा है। मैंने मॉल वगैरह में देखा है वो लोग ट्रे गार्डन बनाते हैं तो इसको लगा देते हैं, इसकी एक छोटी सी टहनी लगा देते हैं और इसे इंडोर भी रखते हैं। पर मैंने जब भी इसको इंडोर रखा इसके पत्ते पीले पड़े और झड़ गए और ये कुछ दिन बाद बेरौनक होकर लेगी सा होकर ख़त्म हो गया। तो एक्चुअली ये कुछ दिन रह सकता है अंदर, आप सजाने के लिए रख रहे हैं तो, पर इसका स्वभाव है इसको फुल सनलाइट चाहिए होती है और फुल सनलाइट में इसकी पत्तियाँ अच्छी मोटी गद्देदार गूदेदार रहती हैं। हाँ, इसको ज़्यादा पानी नहीं चाहिए, जो कि सारे सेकुलेंट का रहता है कि इसकी जो मिट्टी बनाएंगे अगर गलती से आपके गमले का होल बंद हो गया या मिट्टी बहुत चिकटी सी है तो ये सड़ जाएगा। ये देखिए मेरा एक हैंगिंग तरीके से भी लगा है।
और ये कोने में टंगा था गमला और शायद ध्यान नहीं दिया तो इसमें कुछ पानी की कमी हुई है तो इसकी पत्तियाँ भी झड़ गई हैं। और मैं भी आपको नज़दीक से दिखाऊंगी कि जब पानी की कमी हो जाती है, ये तेज़ धूप में टांग दिया मैंने और अगर दो चार दिन भी पानी नहीं मिल पाया तो इसकी पत्तियां बिल्कुल श्रिंक होकर और देख आपको शो करती हैं कि हाँ हमें पानी की कमी है। तो अब आज मैंने जब इसको <laughs> रिकॉर्ड किया तो मेरा ध्यान गया इसकी पत्तियां श्रिंक हो रही हैं तो मैं इसको पानी में रख दूंगी। और इसकी कट प्रोपगेशन की बात है तो इसकी दो इंच की टहनी भी आप काट के अगर कहीं भी किसी भी मिट्टी में लगा देंगे। मैं जब इसकी कटिंग करती हूँ तो एक पॉट में इसकी इकट्ठी 25-50 कटिंग इकट्ठी लगा देती हूँ और फिर उसमें रूट डेवलप हो जाती है तो किसी को देना है या कुछ भी करना है, मैंने बहुत बांटा है इसको। और इसके साथ एक और मिथक कहें या कुछ भी कहें, एक और इसके साथ कहानी जुड़ी है कि लोग कहते हैं कि इसे आप अगर घर में रखेंगे तो आपके पास धन की कमी नहीं होगी। अब हालांकि मैं इस तरह के इस तरह की कहानियों में बहुत विश्वास नहीं रखती, पर फिर भी आ, मैंने आपको बता दिया कि लोग इस तरह भी कहते हैं। ये देखिए मेरा दूसरा वो वाला प्लांट है जो कि टूटा हुआ है, जो अभी दिखाया था, इसकी पत्तियां कितनी गद्देदार हो रही हैं। और ये खुले में तो ये भी रखा है पर इसका पॉट साइज़ बड़ा है, रूट बाउंड नहीं हुआ कुल मिला के, और इसको पानी भरपूर मिल रहा है। जिसको पानी नहीं मिला उसकी पत्तियां श्रिंक हो गई। और इसमें अच्छी घने गुच्छे गुच्छेदार शेप होता है इसका। मैं और आपको दिखाती हूँ, ये देखिए इसकी मैंने ट्रिमिंग नहीं की है। तो आपको कुछ नहीं करना है, इसकी कटिंग तो बरसात में करना चाहिए अगर शेप देना है तो। और बस इसको सैंडी सॉइल बनाएं जिसमें पानी न रुके, थोड़ा सा जब बनाए तो वर्मी कंपोस्ट डाल दें और फिर आप फुल सनलाइट में पूरे सीजन में रखें और ये अच्छा चलेगा। तो उम्मीद है वीडियो अच्छा लगा होगा। लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब तो मुझे कर ही लें।